हेलो दोस्तों, Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का welcome है। दोस्तों, फ्लाइट और ट्रेवल्स को लेकर कुछ जरूरी अपडेट है। डोमेस्टिक फ्लाइट के हवाले से अपडेट है कि अब आप मात्र चौदह सौ रुपये में हवाई यात्रा कर सकेंगे। इसके अलावा दोस्तों, Covaxin को लेकर अपडेट आई है कि दो और देश ने Covaxin को मान्यता दी है। साथ में दोस्तों, सऊदी के E Service Portal के हवाले से अपडेट आई है। इसके अलावा भारत सरकार कुछ और देशों के साथ फ्लाइट की संख्या बढ़ाने जा रही है, उस पर अपडेट है। तो इन सब पर दोस्तों बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आप सबसे एक छोटी सी अपील है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, हमारे वीडियो को आप अगर पहली बार देख रहे हैं, फ्लाइट और ट्रेवल्स की खबरों से लगातार जुड़े रहना चाहते हैं, तो अभी आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें। तो सबसे पहले दोस्तों जो अपडेट है वो डोमेस्टिक फ्लाइट के हवाले से अपडेट है। इंडिगो एयरलाइंस ने कई सारे नए रूट पर फ्लाइटें चलाई हैं। इसके अलावा कई सारी नई फ्लाइटें भी इंडिगो की ऑपरेट हो रही हैं। तो इंडिगो की तरफ से अपडेट दी गई है कि अब आप मात्र चौदह सौ रुपये में हवाई यात्रा कर सकेंगे। डोमेस्टिक हवाई यात्रा अब आप मात्र चौदह सौ रुपये में कर सकेंगे। ये जो चौदह सौ रुपये में हवाई यात्रा है, ये आप शिलांग से डिब्रूगढ़ के लिए हवाई यात्रा कर सकेंगे। इस रूट पर दो नवंबर से इंडिगो की फ्लाइटें ऑपरेट हो रही हैं। तो अब आप इसका टिकट मात्र चौदह सौ रुपये में खरीद सकते हैं शिलांग से डिब्रूगढ़ के लिए। अगली अपडेट दोस्तों Covaxin को लेकर है। तो तीन नवंबर को डब्ल्यू एच ओ से Covaxin को मान्यता मिलने के बाद कई सारे देश Covaxin को मान्यता देना शुरू कर चुके हैं अपने अपने देश में। ऑस्ट्रेलिया, यूएसए, यूके जैसे बड़े देश के बाद अब हांगकांग और वियतनाम ने भी Covaxin को मान्यता दे दी है। हालांकि अभी भी कई सारे देशों ने Covaxin को अपने यहाँ ट्रेवल के लिए अप्रूव्ड नहीं किया है, जिसमें सऊदी अरब, कुवैत, कतर और यूएई जैसे देश भी शामिल हैं। लेकिन अब भारत सरकार, भारत की डिप्लोमेसी इस संबंध में लगातार कोशिश कर रही है कि डब्ल्यू एच ओ से मान्यता मिलने के बाद जिन देशों ने अभी तक Covaxin को मान्यता नहीं दी है, वो देश भी Covaxin को मान्यता दे। इस संबंध में भारत की डिप्लोमेसी लगातार कोशिश कर रही है कि Covaxin को सारे देशों में मान्य कराया जाए, क्योंकि डब्ल्यू एच ओ ने Covaxin को पहले ही अप्रूवल दे दिया है, तो इसलिए कोई देश अब बहाना नहीं बना सकता कि वो Covaxin को अप्रूवल नहीं देगा। अगला अपडेट दोस्तों सऊदी के एमओएच यानी मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के E Service Portal को लेकर है, जिस पर आप अपना वैक्सीन सर्टिफिकेट का रजिस्ट्रेशन करते हैं अप्रूवल के लिए। वो साइट पिछले कुछ समय से डिस्टर्ब थी, कुछ एरर उस पर आ रहा था, कुछ तकनीकी खामियों की वजह से वो साइट नहीं चल रही थी। तो बहरहाल वो तकनीकी खामियां जो टेक्निकल इशू थे वो अब दूर हो चुके हैं और साइट प्रॉपर ओपन हो रही है, साइट चल रही है। तो अब आप अपना वैक्सीन सर्टिफिकेट का रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं अप्रूवल के लिए। उस साइट में कुछ दिक्कतें हो गई थी जिसकी वजह से लोग रजिस्ट्रेशन नहीं कर पा रहे थे कुछ समय से। तो बहरहाल अब वो साइट शुरू हो चुकी है, सही हो चुकी है। तो अब आप अपना वैक्सीन सर्टिफिकेट का रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं अप्रूवल के लिए। तो इसलिए अब आप रजिस्ट्रेशन करने में देर ना करें। अगर अभी आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया वैक्सीन सर्टिफिकेट का, एमओएच के E Service Portal पर, तो अब आप जल्द से जल्द रजिस्ट्रेशन कर दें, क्योंकि साइट का कोई भरोसा नहीं होता है कब चलती है कब बंद हो जाती है। अगली अपडेट दोस्तों भारत में नॉर्मल कमर्शियल इंटरनेशनल फ्लाइट के हवाले से है। तो आप सबको पता है कि अभी भी भारत सरकार ने 30 नवंबर तक नॉर्मल कमर्शियल इंटरनेशनल फ्लाइटों को बंद किया हुआ है, उन पर पाबंदी लगाई हुई है। जो भी फ्लाइटें चल रही हैं वो एयर बबल एग्रीमेंट के तहत चल रही हैं। अभी भारत सरकार ने 28 देशों के साथ में एयर बबल एग्रीमेंट किया हुआ है। इसके अलावा वंदे भारत मिशन के तहत फ्लाइट चल रही है। साथ में डीजीसीए ने जिन फ्लाइट को स्पेशल परमिशन दिया हुआ है, स्पेशल अप्रूवल दिया है, वो फ्लाइटें चल रही हैं। तो इसके बारे में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से एक बार फिर कहा गया है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अभी नॉर्मल कमर्शियल इंटरनेशनल फ्लाइट पर पाबंदी हटाने के लिए विचार नहीं कर रही है। साफ कहा गया है कि जिन देशों के साथ में एयर बबल एग्रीमेंट है उनके साथ में फ्लाइटें बढ़ाई जाएंगी जहां पर डिमांड ज़्यादा है, खास तौर पर यूएसए के साथ में, यूके के साथ में, जर्मनी के साथ में, ऑस्ट्रेलिया के साथ में, बांग्लादेश के साथ में, सऊदी अरबिया के साथ में, कतर के साथ में, श्रीलंका के साथ में, इन देशों के साथ में फ्लाइटों की संख्या बढ़ाई जाएगी। और फ्लाइटों पर जो पाबंदी लगी हुई है, नॉर्मल कमर्शियल इंटरनेशनल फ्लाइट पर जो पाबंदी लगी हुई है उसको अभी हटाने का विचार नहीं है। इसके अलावा बताया गया है कि जब कोविड नाइन्टीन से पहले जिस तरीके से फ्लाइट की डिमांड थी, जिस तरीके से फ्लाइट की मांग थी, अगर उसी तरीके से फ्लाइट की मांग होती है, उसी तरीके से डिमांड होती है तो नॉर्मल कमर्शियल इंटरनेशनल फ्लाइट से पाबंदी हटाई जाएगी, अन्यथा एयर बबल एग्रीमेंट के तहत ही फ्लाइटें चलती रहेंगी। तो बहरहाल दोस्तों ये आज की कुछ अपडेट थी, आगे कोई और अपडेट होगी फ्लाइट और ट्रेवल्स को लेकर, इसके अलावा और कोई जरूरी अपडेट जो आपके काम की होगी तो वो आप तक पहुंचाई जाएगी। इसके लिए आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, गुड बाय।